एक विद्यार्थी को परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए कम से कम 50% अंक चाहिए। विद्यार्थी ने 50 अंक प्राप्त किए जो पास होने के लिए अनिवार्य न्यूनतम अंकों से 50 कम थे। प्रश्न पत्र में पूर्णांक होंगे। ये प्रतिशत से संबंधित प्रश्न है। चलिए अब इसे हल करते हैं। तो सबसे पहले हम माना परीक्षा का कुल पूर्णांक, कुल पूर्णांक मान लेते हैं। तो यहाँ पर मानते हैं माना परीक्षा का कुल पूर्णांक x है। X हमने मान लिया। तब क्या होगा, तब x का हम 50% अंक बताया गया है ये, और कितने अंक प्राप्त किए हैं, 50 अंक प्राप्त किए हैं, और कितना कम है, 50 कम है। अब इसका हम, इसका ये 50 है, इसका परसेंट निकालते हैं। तब क्या होगा, x गुणा इसका प्रतिशत का मतलब 100 होता है तो बटा 100, और इसको जोड़ देते हैं। इसको जोड़ेंगे तो 50 और 50 100 हो जाता है। अब क्या होगा, x के बराबर ये 100 आ जाएगा और ये हो जाएगा 100 बटे 50। अब इसे हल कर लेते हैं तो हो जाएगा 2, तो x बराबर हो जाएगा 100 गुणा 2 बराबर 200। तो पूर्णांक 200 अंकों का था। मुकेश का वेतन श्याम के वेतन से 25% अधिक है। श्याम का वेतन मुकेश के वेतन से कितना कम होगा? ऑप्शन दिया है 20%, ऑप्शन बी 31.33%, ऑप्शन सी 45% और ऑप्शन डी 30%। चलिए इसे हल करते हैं। तो इसके लिए एक फार्मूला आता है, उसमें हम इसे रखेंगे x बटे 100 धन x गुणा 100%। यहाँ पर अधिक हो रहा है इसलिए धन का चिन्ह लगाए हैं। यदि कमी होता तो यहाँ पर हम ऋण का चिन्ह लगाते, तो अभी अधिक है इसलिए हम धन का चिन्ह लगाए हैं। और x ये है 25%, तो x के जगह में हम 25 रखेंगे। चलिए रखते हैं 25 बटे 100 धन 25 गुणा सौ। अब इसे हल कर लेते हैं तो ये पच्चीस बटा एक सौ पच्चीस गुणा सौ, ये प्रतिशत में है, तो इसका इसका गुणा कर लेते हैं तो ये हो जाएगा पच्चीस सौ बटे एक सौ पच्चीस। जब इसे कट करते हैं तो ये बीस बार में चला जाता है, इसलिए इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए बीस प्रतिशत। एक टोकरे में रखे नाशपाती में से बीस प्रतिशत खराब है। यदि इस टोकरे में खराब नाशपाती की संख्या पैंतीस हो तो कुल कितने नाशपाती है? चलिए ज्ञात करते हैं। माना कुल नाशपाती की संख्या एक है। माना कुल नाशपाती की संख्या एक है, तब क्या होगा? तब हो जाएगा x गुणा बीस प्रतिशत खराब है तो बीस प्रतिशत बराबर पैंतीस है। कितने खराब है? पैंतीस खराब है। अब इसे हम प्रतिशत में बदलते हैं तो ये हो जाएगा x गुणा, इसको हम प्रतिशत में बदलें तो बीस बटे सौ बराबर पैंतीस। हमें x का मान ज्ञात करना है। x बराबर हो जाएगा पैंतीस गुणा ये ऊपर चला जाएगा सौ बटे बीस। अब इसे हल करते हैं तो ये ये कट गया, ये हो जाएगा तीन सौ पचास बटा दो। अब इसे आधा करते हैं तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा एक सौ पचहत्तर। तो कितने नाशपाती थे? कुल नाशपाती थे एक सौ पचहत्तर, तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा। चलिए सेम इसको भी वैसे बनाते हैं। एक टोकरे में रखे छत्तीस प्रतिशत संतरा खराब है। यदि इस टोकरे में अच्छे संतरों की संख्या एक सौ चौवालीस हो तो कुल सेबों की संख्या क्या होगी? ये मानते हैं, माना कुल संतरों की संख्या बराबर एक से है, तब क्या हो जाएगा? अच्छे संतरों की संख्या कितनी होगी वो ज्ञात करते हैं। तब अच्छे संतरों की संख्या हो जाएगी एक से गुणा कितना, चौंसठ, क्योंकि छत्तीस खराब है, मतलब सौ संतरे थे उसमें छत्तीस खराब हो गए, तो कितना बचा, चौंसठ जो है अच्छे संतरे हो गए। तब हम क्या करेंगे, एक्स है गुणा ये चौंसठ सही है तो चौंसठ बराबर एक सौ चौवालीस, तो एक्स बराबर हो जाएगा, एक्स का मान ज्ञात करना है तो, तो एक सौ चौवालीस गुणा सौ बटे चौंसठ हो जाएगा। जब हम इसे हल करेंगे तो एक्स का मान निकलेगा दो सौ पच्चीस। इसे आप हल कर लीजिएगा, आंसर निकल कर आएगा दो सौ पच्चीस। तो ऑप्शन डी दो सौ पच्चीस सही होगा। चलिए अब पांचवा प्रश्न है, राम का वेतन श्याम के वेतन से पचास प्रतिशत अधिक है। श्याम का वेतन राम के वेतन से कितना प्रतिशत कम होगा? कम होगा पूछा गया है। तो सबसे पहले हम इसे सूत्र में लिखते हैं। सूत्र मैंने बताया था एक्स बटे सौ धन एक्स और इसका हंड्रेड परसेंट, ये सूत्र है। चलिए इसी सूत्र में रखते हैं। कितना अधिक है तो पचास अधिक है, अधिक बोला गया है इसलिए धन का चिन्ह है, कम बोला जाता तो ऋण का चिन्ह है। तो एक्स का मान पचास है, तो चलिए लिखते हैं पचास और ये हो जाएगा सौ धन पचास इसका गुणा सौ। इसे हल करते हैं तो ये हो जाएगा पचास बटे एक सौ पचास गुणा सौ। तो ये अब इसको करेंगे तो ये हो जाएगा पाँच हज़ार बटे एक सौ पचास, ये तो पाँच सौ बटे पंद्रह हो गया, पंद्रह तिया पैंतालीस, पाँच फिर पचास हो गया, पंद्रह तिया पैंतालीस, तो मतलब ये ऐसा चलता रहेगा। तो इसका सही आंसर निकल कर आया है तैंतीस दशमलव तीन तीन प्रतिशत। तो ऑप्शन बी में दिया हुआ है, ऑप्शन बी सही जवाब होगा। वेतन श्याम के वेतन से पंद्रह प्रतिशत अधिक है। श्याम का वेतन मुकेश के वेतन से कितना प्रतिशत कम होगा? इसमें चार ऑप्शन हैं, ए बीस प्रतिशत, बी दस प्रतिशत, सी पाँच प्रतिशत, डी तीस प्रतिशत। अभी हमने ऐसे प्रश्नों को हल किया हुआ है, तो आप लोग इसका जवाब कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा इसका सही जवाब क्या होगा। जल्दी से सॉल्व कीजिएगा और बताइए इसका सही जवाब कौन सा है।